आज हम आप लोगों को class 12 UP board exam 2021 के लिए एनसीईआरटी की बुक से, यानी सरकारी बुक से चुने हुए लॉन्ग क्वेश्चन बताएँगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जनसंख्या विस्फोट के कौन से कारण हैं? या इसी प्रश्न को दूसरी तरह से भी पूछा जा सकता है, जैसे मानव जनसंख्या की वृद्धि के कौन-कौन से कारण हैं। तो जनसंख्या वृद्धि के कई सारे कारण होते हैं। चलिए कुछ प्रमुख कारणों को हम लोग जान लेते हैं। तो पहला कारण है बाल विवाह या चाइल्ड मैरिज, मतलब कम आयु में विवाह। तो अनेक राज्यों जैसे राजस्थान, मध्य प्रदेश आदि में बाल विवाह का प्रचलन है और बाल विवाह जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि देश की जो अशिक्षित, अनपढ़ और रूढ़िवादी परिवार हैं, इन परिवारों में लोग कम आयु में ही विवाह कर देते हैं, कम उम्र में ही विवाह कर देते हैं और कम आयु में विवाह होने से बच्चे जल्दी-जल्दी और अधिक पैदा हो जाते हैं, जिसकी वजह से जनसंख्या में वृद्धि होती है। फिर दूसरा है निरक्षरता। निरक्षरता का मतलब होता है अशिक्षा। आज भी भारतवर्ष में काफी लोग अशिक्षित हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अशिक्षित हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं। अशिक्षा के कारण व्यक्ति परिवार नियोजन का महत्व नहीं समझते हैं और संतान नियंत्रण का कोई प्रयास नहीं करते हैं, इसीलिए अज्ञानवश अनवरत संतानोत्पत्ति होती ही रहती है। कहने का मतलब ये हुआ कि लोग शिक्षित नहीं हैं या कह लीजिए कि पढ़े लिखे नहीं हैं, तो अशिक्षित होने के कारण लोग परिवार नियोजन और छोटे परिवार के महत्व को समझते ही नहीं हैं, यानी उनको पता ही नहीं है कि परिवार को कैसे कम रखा जाए और कम रखने से क्या-क्या लाभ हैं। और जब ये पता नहीं है तो ऐसे ही संतानोत्पत्ति होती जाती है और जनसंख्या की वृद्धि होती रहती है। फिर अगला है पुत्र का महत्व या इम्पोर्टेंस ऑफ सन, या इसी को हम लिख सकते हैं कि सामाजिक रीति रिवाज। अगर परिवार में लड़कियां हों तो लड़के की आशा में परिवार में वृद्धि होती जाती है। लड़कियां हैं तो हमारे एक लड़का हो जाए, लड़का हो जाए, इसकी वजह से वृद्धि होती रहती है जनसंख्या की। और भारतीय समाज में पुत्र का विशेष महत्व रखा गया है। हिंदू दर्शन के अनुसार पुत्र प्राप्ति से ही व्यक्ति पिता के ऋण से मुक्त हो सकता है। यानी हिंदुओं में क्या माना गया है कि अगर पुत्र नहीं प्राप्त होगा तो व्यक्ति जो है पिता के ऋण से मुक्त नहीं होगा। यह भी मानता है कि पुत्र ही वंश का नाम चलाता है। लोग कहते हैं, जो रूढ़िवादी लोग हैं, जो पुरानी परंपराओं को मानते हैं, वो क्या कहते हैं कि पुत्र ही वंश चलाएगा, तो पुत्र होना जरूरी है। अतः पुत्र प्राप्त की लालसा या पुत्र प्राप्त की कामना पर लोग अनचाहे ही अनेक संतानों को जन्म देते हैं, यानी वो ना चाह कर भी अनेक संतानों को जन्म देते रहते हैं। इस तरह से जनसंख्या वृद्धि होती रहती है। यानी बेटे की चाह में जो लड़के की चाह में परिवार में बच्चों की संख्या बढ़ती ही जाती है, इस तरह से जनसंख्या में वृद्धि होती रहती है। फिर नेक्स्ट है मृत्यु दर में निरंतर कमी, अकाल, महामारी, कुपोषण, भूखमरी से अब अकाल मृत्यु बहुत कम हो गई। पहले क्या था, भूखमरी आ जाती थी, महामारी होती थी, कुपोषण हो जाते थे, लोग ज्यादा मरते थे, लेकिन अब ये सब बंद हो गया है या बहुत कम हो गया है। उन्नत स्वास्थ्य सेवाओं के कारण नवजात शिशुओं की मृत्यु में भारी गिरावट आई है। चूंकि अच्छी अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं मिल रही हैं, स्वास्थ्य लाभ मिल रहे हैं, जिसकी वजह से जो नवजात शिशु हैं उनकी मृत्यु दर में गिरावट आई है और जनसंख्या बढ़ती चली जा रही है। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये हुआ कि हमारे भारतवर्ष में चिकित्सा सुविधा की बढ़ोतरी से मृत्यु दर में कमी हुई है, यानी आदमी तनिक भी बीमार होता है तो तुरंत डॉक्टर के पास पहुंच जाता है सुविधा लेने के लिए। इसी कारण लोग कम मर रहे हैं और जनसंख्या वृद्धि होती चली जा रही है। फिर नेक्स्ट है गरीबी, पॉवर्टी। तो गरीबी के कारण लोग सोचते हैं कि जितने बच्चे होंगे सभी कमा कर लाएंगे और हमारी गरीबी दूर होगी। गरीबी के कारण लोग क्या सोचते हैं कि जितने अधिक बच्चे होंगे कमा कर लाएंगे और हमारी गरीबी दूर होगी। और साथ ही साथ गरीबी या निम्न जीवन स्तर के व्यक्तियों में मनोरंजन के साधनों के अभाव के कारण केवल यौन सुख ही एकमात्र साधन ऐसा रह जाता है जिससे जनसंख्या वृद्धि होती चली जा रही है। यानी गरीब हैं तो उनके पास कोई भी मनोरंजन का साधन भी नहीं है, जिसके कारण उनका मनोरंजन क्या होता है, केवल यौन सुख होता है, जिसकी वजह से जनसंख्या वृद्धि होती चली जा रही है। फिर अगला है संयुक्त परिवार प्रणाली, यानी ज्वाइंट फैमिली सिस्टम। मतलब जब पूरा परिवार एक ही घर में रहता है तो संयुक्त परिवार प्रणाली में जनसंख्या वृद्धि एक प्रमुख कारण है। और संयुक्त परिवार में माता पिता, बच्चे, दादा दादी सभी रहते हैं और बच्चे को बोझ नहीं समझते हैं। वो लोग क्या करते हैं, बच्चे को बोझ नहीं समझते हैं। संयुक्त परिवार में सभी खर्च संयुक्त कोष से होते हैं और खर्च जो है वो संयुक्त जो कोष है वहां से होते रहते हैं। वह समझते हैं कि जहां इतने बच्चे खाना खा रहे हैं, एक तो बच्चे और खाना खा लेंगे और जी लेंगे और हो जाएंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो उनकी यह सोच जनसंख्या वृद्धि में सहायक है। इस तरह से जनसंख्या बढ़ती चली जा रही है। फिर नेक्स्ट है अंधविश्वास। अंधविश्वास में क्या है, भारतीय समाज एक रूढ़िवादी समाज है। अंधविश्वास के कारण ही बच्चों को भगवान एवं खुदा की देन माना जाता है। अंधविश्वास इतना है कि अंधविश्वास के कारण बच्चों को भगवान या खुदा की देन माना जाता है। अधिक बच्चों वाले माता पिता को अधिक भाग्यशाली माना जाता है, जिसकी वजह से जनसंख्या वृद्धि होती चली जा रही, बढ़ती चली जा रही। आप लोग को बता दें कि यदि आप लोग जनसंख्या पर फुल वीडियो देखना चाहते हैं, इसके कारण क्या है, विस्फोट क्या है, विधियां क्या है, नियंत्रण क्या है, तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के फुल जानकारी वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अंधविश्वास के कारण भी जनसंख्या वृद्धि होती चली जा रही है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है कम आयु में लैंगिक परिपक्वता। तो भारत की जलवायु गर्म है, जो जननांगों तथा संबंधित अंगों को शीघ्र लैंगिक रूप से परिपक्व बनाकर संतानोत्पत्ति योग्य बना देती है। यानी जननांगों का विकास बहुत ही जल्दी हो जाता है, लैंगिक अंगों का विकास बहुत ही जल्दी हो जाता है, जिससे संतानोत्पत्ति के योग्य बन जाते हैं और इसके कारण भी जनसंख्या में वृद्धि होती चली जा रही है। और फिर नेक्स्ट है विवाह की अनिवार्यता, यानी विवाह जरूर होना चाहिए, शादी ब्याह जरूर होना चाहिए, मैरिज जरूर होनी चाहिए। तो ये भी एक प्रमुख कारण है। हिंदुओं में विवाह एक अनिवार्य धार्मिक संस्कार माना जाता है और हिंदू परिवार में ऐसी मान्यता है कि विवाह करने के पश्चात ही स्त्री और पुरुष पूर्ण बनते हैं। यानी ये माना जाता है कि जब विवाह दोनों का हो जाता है तभी वे पूर्ण बनते हैं और जनसंख्या वृद्धि में सहायता प्रदान करते हैं। इस तरह से जनसंख्या वृद्धि होती चली जाती है। चलिए अब आते हैं दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न है, बांझ दंपतियों को संतान पाने हेतु सहायता देने वाली कुछ प्रमुख विधियों का उल्लेख कीजिए। तो ऐसे दंपति जो प्राथमिक अथवा द्वितीयक बांझता के फलस्वरूप संतान प्राप्त नहीं कर पाते हैं, संतान उत्पन्न नहीं कर पाते हैं, उनके लिए आज विज्ञान के माध्यम से अनेक तकनीक विकसित की गई हैं, जिन्हें सहायक जनन प्रौद्योगिकियां कहा जाता है या ए आर टी संक्षिप्त रूप में कहते हैं, या अगर फुल फॉर्म में कहा जाए तो असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक बोला जाता है। तो इसके लिए विशेष सेवाएं जैसे पात्रे निषेचन, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या शॉर्टकट में कहें तो आई वी एफ, इस विधि में शरीर के बाहर लगभग शरीर के भीतर जैसी स्थितियां पैदा करके निषेचन या फर्टिलाइजेशन करते हैं और इसकी कई सारी विधियां हैं। तो पहली विधि है परख नली शिशु यानी टेस्ट ट्यूब बेबी। तो इस पर अगर वीडियो देखना चाहते हैं, मेरे चैनल में अपलोडेड है फुल वीडियो, आप जाकर के देख सकते हैं। फिर भी हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं टेस्ट ट्यूब बेबी के बारे में। तो कुछ स्त्री संतानों को सामान्य रूप से पैदा नहीं कर पाती हैं, यानी सामान्य रूप से जनरल रूप से जैसे बच्चे पैदा होते हैं उस तरह से वो पैदा नहीं कर पाती हैं। तो विस्तृत चिकित्सीय परीक्षणों से ज्ञात होता है, यानी जब जांच करवाया जाता है तो जांच करवाने से पता चलता है कि ऐसी स्त्री के अंडाशय तथा गर्भाशय तो सामान्य है, यानी जो बच्चे पैदा नहीं कर पा रहे हैं उनके अंडाशय या कह लीजिए ओवरीज और गर्भाशय यानी यूट्रस, ये दोनों सामान्य हैं, लेकिन इनकी जो अंडवाहिनियां हैं, जो ओविडक्ट्स हैं, ये असामान्य हैं, वो सामान्य नहीं है। तो प्रयोगशाला में यदि इन स्त्रियों के अंडाणु निकालकर उनके पति या अन्य पुरुष के शुक्राणुओं द्वारा निषेचन कराया जाए तो युग्मनज निर्मित होता है। कहने का मतलब ये है कि ऐसी स्त्री जो बच्चे पैदा नहीं कर पा रही हैं तो उनके अंडाशय और गर्भाशय तो सामान्य है। परीक्षण किया गया, परीक्षण करने से क्या ज्ञात हुआ कि उनका अंडाशय और गर्भाशय सामान्य है, बिल्कुल सही है, लेकिन उनकी जो अंडवाहिनियां हैं वो असामान्य हैं, ओविडक्ट जो है वो असामान्य है, सामान्य नहीं है, ये कह लीजिए खराब हो चुकी है।
तो प्रयोगशाला में यदि इन स्त्रियों के अंडाणु निकालकर उनके पति या अन्य पुरुष के शुक्राणु द्वारा निषेचन कराया जाए तो युग्मनज का निर्माण हो जाता है या जायगोट बन जाता है और भ्रूणीय विकास प्रारंभ हो जाता है। यदि भ्रूण को इस अवस्था में स्त्री के गर्भाशय की दीवार पर आरोपित किया जाए या आरोपित कर दिया जाए तो सामान्य रूप से विकसित शिशु प्राप्त हो जाता है। इसे ही परख नली शिशु कहा जाता है। यानी क्या किया गया कि जो अंडे निकाले गए थे वो उसके पति के शुक्राणु से या किसी डोनर पुरुष से शुक्राणु ले लिया गया और निषेचन करा दिया गया। विशेष परिस्थितियों में निषेचन कराया गया, जायगोट बन गया। अब जब भ्रूण का विकास प्रारंभ हो गया तो उस भ्रूण की अवस्था को स्त्री के गर्भाशय में स्थापित कर दिया गया, आरोपित कर दिया गया। आरोपित करने पर क्या होगा कि सामान्य रूप से वो शिशु विकसित हो जाता है और इस तरह से परख नली शिशु बन जाता है या टेस्ट ट्यूब बेबी का निर्माण हो जाता है। तो एक तो विधि ये हुई। फिर दूसरी है इनवाइट्रो फर्टिलाइजेशन के अंतर्गत अंतः डिंब वाहिनी स्थानांतरण या जेड I F T यानी zygote intrafallopian transfer, zygote intra fallopian transfer. इस प्रक्रिया के अंतर्गत आठ ब्लास्टोमियर तक के भ्रूण को स्त्री की फैलोपियन नलिकाओं में स्थानांतरित किया जाता है, जहां इसका भ्रूणीय विकास प्रारंभ हो जाता है। आठ कहा गया है ब्लास्टोमियर तक के भ्रूण के विकास को, और यह है क्या? जेड I F T. कुल मिलाकर के जेड I F T में क्या होगा कि भ्रूण को आठ कोशिका अवस्था में फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित करते हैं। सारी प्रक्रिया बिल्कुल वैसे ही की जाती है जैसे मैंने परखनली शिशु में बताया था, लेकिन इसमें जब भ्रूण आठ कोशिका में बन जाता है, आठ कोशिका अवस्था में हो जाता है, तब उसको फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित कर दिया जाता है। अगली विधि है आई यू टी यानी इंट्रायूटेराइन ट्रांसफर। तो इस प्रक्रिया के अंतर्गत आठ ब्लास्टोमियर से अधिक के भ्रूण को भ्रूणी परिवर्धन हेतु गर्भाशय में स्थानांतरित किया जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि आई यू टी यानी इंट्रायूटेरिन ट्रांसफर के अंतर्गत भ्रूण को बत्तीस कोशिका अवस्था पर स्त्री के गर्भाशय में स्थानांतरित करते हैं, जब वो बत्तीस कोशिका का बन जाता है, और सारी प्रक्रिया बिल्कुल वैसे ही होती है। फिर अगला है युग्मक अंतः डिंब वाहिनी स्थानांतरण यानी गिफ्ट यानी G I F T, gametes intrafallopian transfer. तो इस विधि में किसी दाता स्त्री या डोनर वोमेन से अंडाणु को उस स्त्री के फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जाता है जो स्त्री अंडाणु या ओवा निर्माण में सक्षम नहीं है, यानी कोई ऐसी स्त्री है जो अंडे नहीं बना पा रही है तो क्या किया जाता है, किसी डोनर स्त्री से अंडे ले लिए जाते हैं और अंडे लेने के बाद क्या किया जाता है कि उसको फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जाता है। लेकिन अंडाणु का निषेचन उसके अपने पति के वीर्य, जो उसका पति है उसके वीर्य के शुक्राणुओं द्वारा करवा दिया जाता है, या भ्रूणीय विकास उस स्त्री के शरीर में ही सुचारू रूप से कर दिया जाता है। फिर है गर्भाशय वीर्यसेचन, इसके अंतर्गत क्या होगा, यानी आई यू आई, आई यू आई, इसका क्या मतलब है, तो इसका मतलब है इंट्रायूटेरिन इंसेमिनेशन, इंट्रायूटेरिन इंसेमिनेशन। तो किसी पुरुष के वीर्य में यदि शुक्राणुओं की संख्या कम है, जो पुरुष है उसके वीर्य में शुक्राणु कम है, स्पर्म कम है, तो पुरुष का वीर्य निकालकर प्रयोगशाला में इसमें से शुक्राणु पृथक कर लिए जाते हैं, शुक्राणु अलग कर लिए जाते हैं, स्पर्म को अलग कर लिया जाता है और इन शुक्राणुओं का संसाधन या प्रोसेसिंग करने के बाद महीन कैथेटर द्वारा स्त्री के गर्भाशय में उस समय पहुंचाया जाता है जब स्त्री के अंडाशय में अंडाणु अंडोत्सर्ग के लिए तैयार हों। यानी कब पहुंचाते हैं, जब अंडा निकलने के लिए तैयार होता है, ओवल्यूशन होता है, उस समय पहुंचाया जाता है। ये वह विधियां हैं जो बांझ दंपतियों को संतान पाने हेतु तो सहायता प्रदान करती हैं। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
ट्रिपल फ्यूजन क्या है, यह कहाँ और कैसे संपन्न होता है, त्रिसंलयन में सम्मिलित न्यूक्लियाई का नाम बताइए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड परीक्षा के लिए, अच्छे से प्रश्न को पहले पढ़ेंगे इसके बाद आंसर देंगे। तो यदि आप लोग त्रिसंलयन या निषेचन पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, मैंने इसमें डिटेल से समझाया हुआ है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो पहला है बीज पत्राधार और बीज पत्रोपरिक में अंतर, दूसरा है प्रांकुर चोल तथा मूलांकुर चोल में अंतर। तो पहले अंतर को देखते हैं, बीज पत्राधार और बीज पत्रोपरिक में अंतर। तो बीज पत्राधार क्या है? बीज पत्राधार बीज पत्र के नीचे स्थित सिलेंडर के आकार का भाग है। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, बीज पत्र के नीचे के भाग को बीज पत्राधार कहा जाता है। यानी बीज पत्र का आधार, बीज पत्राधार का क्या मतलब हुआ? बीज पत्र का आधार, नीचे वाला भाग, उसे ही बीज पत्राधार कहते हैं। जबकि जो बीज पत्रोपरिक है, बीज पत्रोपरिक बीज पत्र के ऊपर स्थित भ्रूणीय अक्ष का भाग होता है। यानी चित्र में देखिए, बीज पत्रों के ऊपर का भाग, बीज पत्रोपरिक बीज पत्र के ऊपर का भाग, बीज पत्रोपरिक शब्द का अर्थ हुआ तो बीज पत्र के ऊपर का भाग बीज पत्रोपरिक कहलाता है। तो अंतर दोनों में क्या हुआ? बीज पत्राधार बीज पत्र का आधार होता है, जबकि जो बीज परिक है, ये बीज पत्र के ऊपर का भाग होता है, भ्रूणीय अक्ष का भाग होता है। नेक्स्ट है प्रांकुर चोल तथा मूलांकुर चोल में अंतर। तो प्रांकुर चोल एक खोखली संरचना होती है जिसके अंदर तने का अग्रभाग तथा तरुण पत्तियां बंद रहती हैं। जो प्रांकुर चोल है, जैसा कि मैंने जब आपको मक्के की संरचना को समझाया था उसमें बताया था कि जो प्रांकुर चोल है वो प्रांकुर के ऊपर रहता है, प्रांकुर को ढके रहता है, उसे ही प्रांकुर चोल कहा जाता है। और ये क्या करता है कि एक खोखली संरचना होती है जिसके अंदर तने का अग्रभाग या कह लीजिए कि सूट एपेक्स तथा तरुण पत्तियां बंद रहती हैं। जबकि जो मूलांकुर वाला भाग है भ्रूणीय अक्ष के निचले सिरे पर स्थित होता है, अविभाजित खोल होता है और इसके अंदर मूलांकुर बंद रहता है। ये मूल गोप या कह लीजिए कि रूट कैप की तरह से होता है जिसे मूलांकुर चोल कहा जाता है। तो यहाँ से मूलांकुर निकलती है यानी जड़ निकलती है और प्रांकुर चोल से प्रांकुर निकलता है। इस तरह से प्रांकुर चोल और मूलांकुर चोल में अंतर हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
यदि एक द्विरज्जुक डीएनए में 20 प्रतिशत साइटोसिन है तो डीएनए में मिलने वाले एडेनिन की गणना कीजिए। द्विरज्जुक डीएनए है और 20 प्रतिशत उसमें साइटोसिन है तो डीएनए में मिलने वाले एडेनिन की गणना करनी है। अब चारगैफ के नियम के अनुसार चलिए, साइटोसिन ग्वानिन के बराबर होता था, जो साइटोसिन है वो ग्वानिन के बराबर होता था और थायमिन एडेनिन के बराबर होता था। चारगैफ ने बताया था कि साइटोसिन ग्वानिन के बराबर है और थायमिन एडेनिन के बराबर है, क्योंकि साइटोसिन 20 प्रतिशत प्रश्न में दे रखा है इसलिए ग्वानिन भी 20 प्रतिशत होगा क्योंकि साइटोसिन ग्वानिन के बराबर है। तो अब दो चीजें निकल आई, साइटोसिन 20 प्रतिशत है, ग्वानिन 20 प्रतिशत है। अब साइटोसिन प्लस ग्वानिन 20-20 अगर जोड़ दिया जाए तो 40 प्रतिशत हो जाएगा। तो अब 100 यानी एडेनिन और थायमिन बचा, तो एडेनिन थायमिन 100 प्रतिशत से 40 प्रतिशत घटा दीजिए, घटाने पर बचा 60 प्रतिशत। अब ये जो 60 प्रतिशत आया है ये दो चीजों का है, एडेनिन और थायमिन का है, यानी ये बराबर होता है। अब बराबर है तो दो से भाग दे देंगे तो साठ बटे दो हो जाएगा, तीस निकल आएगा। इस तरह से एडेनिन की मात्रा कितनी आएगी, तीस प्रतिशत आ जाएगी, क्योंकि एडेनिन थायमिन के बराबर होता है इसलिए इसको भाग दे दिया गया दो से। आते हैं अगले प्रश्न पर। कौन से विभिन्न जन स्वास्थ्य उपाय हैं जिन्हें आप संक्रामक रोगों के विरुद्ध रक्षा उपायों के रूप में अपनाएंगे? तो पहले इस प्रश्न को समझ लेते हैं। अगर प्रश्न को ठीक से नहीं समझेंगे तो आंसर नहीं दे पाएंगे। तो प्रश्न में कहा गया है कि ऐसे कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं जिनसे संक्रामक रोगों से बचा जा सकता है, उन उपायों के नाम बताना है। तो संक्रामक रोगों से बचने के लिए कई सारे उपाय किए जा सकते हैं, जिसमें से पहला है लोगों को शिक्षित बनाना। अगर लोग शिक्षित होंगे तो संक्रामक रोगों से बच सकेंगे। दूसरा है बीमार या रोगी को स्वस्थ लोगों से अलग रखकर उसका इलाज करना। अगर कोई बीमार व्यक्ति है, अगर कोई रोगी व्यक्ति है तो स्वस्थ लोगों से अलग रहे। जो बीमार नहीं है व्यक्ति उनसे दूर रहे, उसको अलग रखकर ही उसका इलाज किया जाए। तीसरा है टीकाकरण कराना, यानी वैक्सीनेशन कराना, वैक्सीन लगवाना। अगर उसको कोई भयानक सी बीमारी है या टीके वाली बीमारी है जिसका टीका बना हुआ है तो उसको टीका जरूर लगवाना चाहिए। अगला है वाहक की समाप्त करना। जो वेक्टर है, जो वाहक है, यानी जिससे वो संक्रामक रोग फैल रहा है, उसको समाप्त करना चाहिए। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है निम्नलिखित रोगों का संचरण कैसे होता है? अमीबता, मलेरिया, एस्केरिस्ता और निमोनिया। इन रोगों का संचरण कैसे होता है, मतलब ये रोग कैसे फैलते हैं? पहला है अमीबता, अथवा इसे अमीबिएसिस कहा जाता है। अंग्रेजी में क्या कहते हैं? अमीबिएसिस कहा जाता है। चाहे अमीबता पूछा जाए चाहे अमीबिएसिस नाम से पूछा जाए, आप यही बताएंगे। तो यह एंट अमीबा हिस्टोलिटिका के कारण होता है तथा इसका संचरण संक्रमित जल व भोजन के द्वारा होता है। तो जो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका है इसके द्वारा अमीबता या अमीबिएसिस रोग हो जाता है और एंट अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। यह कैसे फैलता है? जल के द्वारा, भोजन के द्वारा। जल में अगर संक्रमित जल है तो उसके द्वारा अगर व्यक्ति पीता है उसको तो हो जाएगा। अगर संक्रमित भोजन है उसमें ये एंट अमीबा हिस्टोलिटिका है तो हो जाएगा उसको। अमीबता के कारक एंट अमीबा के सिस्ट मक्खियों के द्वारा भोज्य पदार्थों एवं जल में पहुंचते हैं। यानी किसके द्वारा वहां पर भोजन में आ जाते हैं, जल में आ जाते हैं, तो मक्खियां इनको लाती हैं। मक्खियों के द्वारा ये भोजन में, जल में आ जाते हैं। अब उसी भोजन या जल को जो मनुष्य ग्रहण करता है तो उसको भी ये रोग हो जाता है, अमीबता या अमीबिएसिस। कुल मिलाकर कहा जाए तो अमीबता अंग्रेजी में इसे अमीबिएसिस कहा जाता है, इसे पेचिस भी कहते हैं या डिसेंट्री भी कहा जाता है। ये मक्खी से फैलता है और अमीबता में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका जो है यही रोग पैदा करता है मुख्य रूप से। यह जंतु आंत में घाव कर देता है जिससे खून बहने लगता है। फिर दूसरा रोग है मलेरिया। इसका कारक प्लाज्मोडियम जाति का परजीवी प्रोटोजोआ है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो प्लाज्मोडियम है यह भी प्रोटोजोआ संघ का जंतु है जिससे मलेरिया रोग हो जाता है। और मलेरिया का परजीवी मादा एनाफिलीज मच्छर द्वारा संक्रमित व्यक्ति से, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। अगर कोई संक्रमित व्यक्ति है पहले से जिसको मलेरिया है या जिसके अंदर प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, तो उसको यदि कोई मच्छर काटता है और वही मच्छर काटने के बाद किसी स्वस्थ व्यक्ति को मच्छर काट लेता है तो उस स्वस्थ व्यक्ति को भी
मलेरिया रोग हो जाएगा। यदि आप लोग मलेरिया पर इसका जीवन चक्र पूरा देखना चाहते हैं तो चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगला है एस्केरिस्ता। एस्केरिस्ता को अंग्रेजी में एस्केरिएसिस कहा जाता है और यह रोग एस्केरिस के अंडों के भोजन के साथ शरीर में पहुंचने से होता है। जो एस्केरिस के अंडे होते हैं ये किसी न किसी माध्यम से भोजन के पर पहुंच जाते हैं और भोजन पर पहुंचने के बाद उसको जो व्यक्ति खाता है तो उसको एस्केरिस्ता रोग हो जाता है। एस्केरिस हेलमिंथ संघ का जंतु है, हेलमिन्थीस का जंतु है एस्केरिस। अक्सर बच्चों की आंतों में पाया जाता है ये जो एस्केरिस होता है और एस्केरिस्ता रोग पैदा करता है, आंतों में घाव उत्पन्न करता है। फिर नेक्स्ट है निमोनिया। तो निमोनिया के अंतर्गत संक्रमित व्यक्ति के छींकने, खांसने, थूकने आदि से संक्रमित वायु के संक्रमण से फैलता है। अगर कोई संक्रमित व्यक्ति है, वो खांसता है, छींकता है, थूकता है तो वायु संक्रमित हो जाती है, वायु में वो कण आ जाते हैं और वायु संक्रमित हो गई। अब संक्रमित वायु के संपर्क में अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति आता है तो उसको भी हो जाएगा। और जो निमोनिया है ये स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी जीवाणु के द्वारा होता है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी। और कौन सा रोग है ये? फेफड़ों का रोग होता है निमोनिया रोग। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में विभेद कीजिए और प्रत्येक के उदाहरण दीजिए। पहला है सहज और उपार्जित प्रतिरक्षा, दूसरा है सक्रिय व निष्क्रिय प्रतिरक्षा। का और खा दो दिए गए हैं इसमें और दोनों में अंतर बताना है। अंतर बताने के बाद उदाहरण भी देना है। तो सहज अथवा जन्मजात और उपार्जित प्रतिरक्षा पहले देखते हैं। तो सहज और उपार्जित प्रतिरक्षा, इसे इन्नेट और एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहा जाता है। तो वह प्रतिरक्षा जो जन्म के समय से ही शरीर में उपस्थित होती है, सहज प्रतिरक्षा कहलाती है। यानी ऐसी इम्यूनिटी जो जन्म से ही उपस्थित हो, जन्मजात हो, उसे ही सहज प्रतिरक्षा कहा जाता है या जन्मजात प्रतिरक्षा कहा जाता है। और वह प्रतिरक्षा जो व्यक्ति द्वारा जन्म के बाद अर्जित की जाती है, जन्म के बाद बनाई जाती है, उसे ही उपार्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। अब आते हैं दूसरे भाग, सक्रिय व निष्क्रिय प्रतिरक्षा यानी एक्टिव एंड पैसिव इम्यूनिटी पर। तो वह प्रतिरक्षा जिसे व्यक्ति शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र के घटकों के सक्रिय योगदान के कारण विकसित करता है, उसे सक्रिय प्रतिरक्षा कहा जाता है। यानी जो व्यक्ति है वो जो शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र के घटक हैं, कौन-कौन से, जो लिम्फोसाइट्स कोशिकाएं होती हैं, बी और टी कोशिकाएं, ये घटकों के सक्रिय योगदान के कारण जो विकसित होती है उसे ही सक्रिय प्रतिरक्षा कहा जाता है या एक्टिव इम्यूनिटी कहते हैं। और इस प्रतिरक्षा में बी कोशिका व टी कोशिका सक्रिय भूमिका निभाती हैं। बी कोशिकाएं प्रतिरक्षी या एंटीबॉडीज उत्पन्न करती हैं और जो टी कोशिकाएं होती हैं ये सक्रिय कोशिकाएं बनाती हैं। तो टीकाकरण सक्रिय प्रतिरक्षा का एक उदाहरण है। टीकाकरण जो है, वैक्सीनेशन जो है, ये सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है या एक्टिव इम्यूनिटी का उदाहरण है। आपको बता दें, यदि आप लोग एंटीबॉडी और एंटीजन नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अब निष्क्रिय प्रतिरक्षा बाहरी स्रोतों द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। जो निष्क्रिय प्रतिरक्षा है, जो पैसिव इम्यूनिटी है, वो बाहरी स्रोतों के द्वारा उत्पन्न कराई जाती है। तो शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र इसमें कोई भी भूमिका नहीं निभाता है, कोई भी कार्य नहीं करता है। इसमें शरीर के अंदर प्रतिरक्षियों को बाहर से प्रविष्ट कराया जाता है, यानी शरीर का जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो कार्य नहीं करेगा, बाहर से प्रतिरक्षियों को प्रविष्ट कराया जाता है, इंजेक्ट कराया जाता है। सांप के काटने पर रोगी को एंटीविनोम का इंजेक्शन देना निष्क्रिय सक्रियता का उदाहरण है। यानी निष्क्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण क्या है? जब व्यक्ति को सांप काट लेता है तो उसको बाहर से एंटीवेनोम का इंजेक्शन दिया जाता है जिससे वो जहर मर जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे कौन से विभिन्न रास्ते हैं जिनके द्वारा मानव प्रतिरक्षा न्यूनता विषाणु का संचरण होता है? यानी ऐसे कौन से कारण हैं जिनके द्वारा एचआईवी फैलता है? तो एचआईवी के फैलने के कई सारे कारण हैं, जिसमें से पहला है एचआईवी संक्रमित व्यक्ति के साथ असुरक्षित शारीरिक संबंध स्थापित करना, इससे फैलता है। दूसरा है वैक्सीन तथा ड्रग्स लेने के लिए संक्रमित सुई का प्रयोग करना। एक किसी व्यक्ति ने उस सुई का प्रयोग किया था, उसमें एड्स था और वो संक्रमित सुई हो गई। अब अब यदि वही व्यक्ति दूसरे को सुई दे देता है, वो दूसरा व्यक्ति स्वस्थ है लगाता है, तो उसको भी संक्रमण हो जाएगा। फिर अगला है सेविंग के लिए संक्रमित रेजर का प्रयोग करना। अगर नाई के यहाँ आप गए हैं और किसी का नाई ने किसी के बाल काटे और उसका ब्लड वगैरह उसमें लग गया बाई चांस, तो क्या होता है कि उसको अगर एड्स था तो दूसरे को भी एड्स होने की संभावनाएं हो जाती हैं। अगला है एचआईवी संक्रमित व्यक्ति का रुधिर स्वस्थ व्यक्ति को चढ़ाना। अगर एचआईवी से संक्रमित व्यक्ति है, उसका खून किसी स्वस्थ व्यक्ति को दे दिया जाता है, चढ़ा दिया जाता है, तो भी फैलेगा। संक्रमित व्यक्ति के अंग का प्रत्यारोपण स्वस्थ व्यक्ति में करना, और अगर कोई संक्रमित व्यक्ति है उसके किसी अंग का प्रत्यारोपण किसी दूसरे व्यक्ति में किया गया, किसी दूसरे व्यक्ति में लगाया गया, जैसे किडनी खराब हो गई लगाया गया, तो उसको भी होने की संभावनाएं। और संक्रमित माता से गर्भ में पल रहे बच्चे में भी फैल जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसामान्य कोशिका से कैंसर कोशिका किस प्रकार भिन्न होती है? यानी कोई सामान्य कोशिका है, उसके कैंसर कोशिका उससे किस प्रकार से अलग होती है, कैसे दिखती है? तो कैंसर कोशिका सामान्य कोशिका से निम्न तरह से भिन्न होती है। पहला है, कैंसर कोशिकाएं बहुत तेजी से वृद्धि करती हैं और अपने समीपवर्ती ऊतकों पर हमला करके उन्हें क्षति पहुंचाती हैं। यानी जो कैंसर कोशिकाएं हैं ये बहुत तेजी के साथ बढ़ती हैं, ग्रोथ बहुत तेजी से इनमें होता है और जो पास के ऊतक होते हैं, टिश्यू होते हैं, उनको हानि करती हैं, उनका नुकसान करती हैं, जबकि सामान्य कोशिकाएं ऐसा कोई भी कार्य नहीं करती हैं। नेक्स्ट है, कैंसर कोशिकाओं में तीव्र विभाजन के कारण आवश्यक पोषक तत्वों के लिए सामान्य कोशिकाओं के से प्रतिस्पर्धाएं होती हैं और उन्हें भूखा मारती हैं। कैंसर कोशिकाओं में तेजी से जो विभाजन होता है, इससे जो पोषक तत्वों की जरूरत होती है वो सामान्य कोशिकाओं से लड़ती हैं, प्रतिस्पर्धा करती हैं, उनको भूखा मारती हैं और खुद उसे ले लेती हैं। फिर अगला है, कैंसर कोशिकाएं रक्त के माध्यम से पूरे शरीर में फैलकर नए अर्बुद यानी कैंसर को बनाना प्रारंभ कर देती हैं। और जो कैंसर की कोशिकाएं होती हैं ये रक्त के माध्यम से पूरे शरीर में फैल जाती हैं और जगह-जगह पर अर्बुद या कैंसर को बनाना प्रारंभ कर देती हैं, जबकि जो सामान्य कोशिकाएं हैं ऐसा कोई भी कार्य नहीं करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
वहित मल से आप क्या समझते हैं और वहित मल हमारे लिए किस प्रकार से हानिकारक है? तो घरों से निकलने वाला अनुपचारित या अर्ध उपचारित व्यर्थ पानी जिसमें मानव एवं जंतुओं के वर्ज्य पदार्थ तथा मल पदार्थ घुले होते हैं, वहित मल कहलाता है अथवा सीवेज कहलाता है। इसको दूसरी तरह से भी परिभाषा के रूप में हम कह सकते हैं कि घरेलू अपशिष्ट पदार्थों को ही सीवेज कहा जाता है। सीधी सी भाषा में कहें तो सीवेज क्या है या वहित मल क्या है? घरेलू अपशिष्ट पदार्थ जो होते हैं वो सीवेज कहलाते हैं, जिसमें वर्ज्य पदार्थ मिले हो, मलमूत्र मिला हो, पशुओं का हो, चाहे जंतुओं का हो, चाहे मानव का हो, वो सब क्या हो गया? वहित मल हो गया या सीवेज हो गया। तो यह हमारे लिए हानिकारक होता है क्योंकि इसमें अनेक हानिकारक जीवाणु उपस्थित होते हैं, यानी हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं इसमें, इसलिए ये हमारे लिए हानिकारक है। और यह रोगाणुओं को पनपने के लिए वातावरण भी प्रदान करता है, यानी ये जहां पर होगा उसमें बहुत सारे रोगाणु भी पनपेंगे, पैथोजेंस भी पनपेंगे। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम डीएनए को जिस स्थान पर काटता है और बनने वाले उत्पाद को प्रदर्शित चित्र द्वारा एक चार्ट पर बनाना है, यानी डीएनए को जिस स्थान पर काट रहा है और उससे जो उत्पाद बन रहा है इस पूरे को चित्र के द्वारा निरूपित करना है। कहने का मतलब यह है एक आवश्यक चार्ट ई कोर आई का बनाना है, ई कोर आई का आवश्यक चार्ट बनाना है। तो इस चार्ट को देखिए, इस चार्ट में मैंने एक डीएनए खंड लिया है और रिस्ट्रिक्शन साइट ये है, यानी जी ए ए टी टी सी।
कहने का मतलब ये हुआ कि जो आंत में बैक्टीरिया पाया जाता है ई कोलाई, उसमें जो ई कोर आई नामक एंजाइम होता है वो जी ए ए टी टी सी क्षारक क्रम को पहचानता है। जी ए ए टी टी सी क्षारक क्रम को जानता है, पहचानता है और डीएनए वलय के दोनों रज्जुकों का, दोनों स्ट्रैंड का जी तथा ए के बीच से विदलन करता है। देखिए जी से और ए से, जी और ए के बीच से विदलन किया हुआ है इसने, और इन स्थानों पर जहां से विदलन किया हुआ है डीएनए के दोनों वलयकों के या दोनों स्ट्रैंड के अयुग्मित दिशा में, युग्मित नहीं, अयुग्मित दिशा में न्यूक्लियोटाइड्स का अनुक्रम समान है। अयुग्मित का मतलब जिधर जुड़े नहीं है उधर से अगर गिना जाए तो न्यूक्लियोटाइड का जो क्रम है बिल्कुल समान है। देखिए अगर five prime to three prime वाली दिशा में देखा जाए तो जिधर से जुड़ा नहीं है ए ए टी टी,
ये। और अगर three prime to five prime वाले में देखा जाए तो जिधर जुड़ा नहीं उधर से काउंट करना है तो ए ए टी टी, यानी उधर भी ए ए टी टी इधर भी ए ए टी टी। इसीलिए कहा गया है कि अयुग्मित दिशा में न्यूक्लियोटाइड का अनुक्रम समान है, सेम है। तो इस तरह से मैंने एक ई कोर आई का आवश्यक चार्ट आपके सामने प्रदर्शित किया है, जो कि प्रश्न में कह रहा था। अगर ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है तो आप लोग भी इस तरह से चार्ट बना देंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है।